जी हाँ दोस्तों, कोरोना का कहर है कि थमने का नाम नहीं ले रहा। आप सभी को बता दें, जहां पर आईपीएल 2021 का टूर्नामेंट बहुत अच्छे तरीके से चल रहा था, बहुत अच्छा रोमांच भी आ रहा था, लेकिन कोविड 19 के कई सारे केसेस सामने आने के बावजूद उसको अनिश्चित काल तक के लिए टाल दिया गया। लेकिन ऐसे में कई सारी सीरीज़ थी जो ऐलान की गई। आपको बता दें कि अब एक ऐसी ही सीरीज़ पर संकट मंडरा रहा है जो है भारत वर्सेस श्रीलंका की सीरीज़। ये बात हवा में नहीं बल्कि कोविड काल के दौरान कुछ लोग अब पॉजिटिव आ गए हैं, इसी वजह से कहा जा रहा है, क्योंकि कोरोना के, के केस भले ही दुनिया में कुछ महीनों से पहले की तुलना में कम आ रहे हों, लेकिन क्रिकेट पर कोरोना का एक बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ता जा रहा है। अभी हार अभी हाल ही में इंग्लैंड क्रिकेट टीम के खेमे में कोरोना विस्फोट हुआ था, जिसके बाद अब श्रीलंका भी कोरोना की चपेट में आ गया है। आपको बता दें, इन दिनों भारतीय क्रिकेट टीम श्रीलंका के दौरे पर है, जो श्रीलंका के खिलाफ सीरीज शुरू होने का बेसब्री से इंतजार कर रही है, लेकिन कोरोना के प्रकोप ने इस इंतजार को कुछ दिनों के लिए बढ़ा दिया है। जी हाँ दोस्तों, भारत के श्रीलंका के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज का आगाज़ तेरह जुलाई से होना था, लेकिन सूत्रों के मुताबिक अब ये सीरीज़ 17 जुलाई से रीशेड्यूल की जा सकती है। इसके पीछे का रीज़न ये है दोस्तों, क्योंकि श्रीलंकाई टीम के डाया एनालिस्ट और बल्लेबाजी कोच को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, और जब तक दोस्तों कम से कम वो क्वारंटाइन पीरियड और कोरोना पॉजिटिव जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव में नहीं आ जाती, तब तक शायद ही किसी को अनुमति मिले। श्रीलंका और भारत के बीच तीन मैचों की वनडे और तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज़ खेली जानी है। इसकी शुरुआत तेरह जुलाई से होने वाली थी, लेकिन क्रिक बस की रिपोर्ट की माने तो श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड दो दिन के अंदर ही नया शेड्यूल जारी कर सकता है। लेकिन क्रिक इन्फो की रिपोर्ट की माने तो इस सीरीज़ को सत्रह जुलाई से शुरू किया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए बीते कुछ दिनों पहले ही कोविड पॉजिटिव पाए गए तो कम से कम सात आठ दिन में रिकवर होने का समय होगा, तो 17 जुलाई से शुरू हो सकता है। जहां पर बात करें तो वनडे सीरीज़ 17, 19 और 21 को हो सकती है, यानी कि एक एक दिन के गैप को छोड़ते हुए। तो वही टी ट्वेंटी मुकाबले भी दोस्तों एक एक दिन के गैप को छोड़ते हुए 23, 25 और 27 को हो सकती है। अब श्रीलंका की टीम के खिलाड़ी इस समय से इंग्लैंड से लौटने के बाद क्वारंटाइन में है, तो वह पिछले ही दिनों उनके बल्लेबाजी कोच ग्रांट फ्लोर भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। ऐसे में सीरीज़ को कुछ दिनों के लिए आगे करने से ही सब कुछ सही तरीके से हो सकेगा, वरना अगर कोई खिलाड़ी कोविड पॉजिटिव आगे खुदा ना खास्ता तो सीरीज़ पर खतरा मंडरा सकता है। आपको बता दें दोस्तों कि श्रीलंकाई क्रिकेट बोर्ड को मालामाल कर दिया है यहाँ पर, क्योंकि भारत के खिलाफ सीरीज़ में श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड को एक बड़ा फ़ायदा होना है। ऐसे में वो किसी तरह से इस सीरीज़ को रद्द होने नहीं चाहता होगा। वह बीसीसीआई भी श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड के साथ हाथ मिलाकर आगे बढ़ रहा है। श्रीलंका को इस दौरे की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि इस छोटी सी सीरीज से श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड को करीब 90 करोड़ रुपए की कमाई होने की उम्मीद जा रही है। ऐसे में सीरीज रद्द होने से लंका क्रिकेट बोर्ड को बड़ा झटका भी लग सकता है। Next9Sports की रिपोर्ट।